नमस्कार दोस्तों, sailor gyan में आपका फिर से स्वागत है। मैं आपका सेलर फ्रेंड शुभम आज आया हूँ एक नया टॉपिक लेके, तो लेट्स गेट स्टार्टेड. तो दोस्तों आज का टॉपिक है कि अपने DG profile में Passport को कैसे अपलोड करते हैं। तो हम जानते हैं कि DG profile में Passport को कैसे अपलोड करना है, उसके स्टेप्स क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको गूगल पे जाके आपको हमारा जो DG Shipping का website है वहाँ पे आपको जाना है और वहाँ पे जाने के बाद आपको जो ई गवर्नेंस टैब होता है आप स्क्रीन पर देख सकते हो, उस टैब में ओपन करके आपको लॉगिन करना होता है। याद रखिए आपको लॉगिन करना है। लॉगिन के बाद में आप देख सकते हो कि update seafarer profile option है। तो जब आप लॉगिन करोगे उसके बाद में जो Update Seafarer Profile है वहाँ पे आप जाते ही आप ऊपर के टैब में देख सकते हो डॉक्यूमेंट वाला सेक्शन। डॉक्यूमेंट वाले सेक्शन में वहाँ पे आप सेकंड वाला देख सकते हो कि रिक्वेस्ट टू ऐड और Update existing passport details, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करते ही ऐसा सेक्शन आएगा। यहाँ पे आपको रिक्वेस्ट फॉर में आपको अगर पुराना Update करना है तो Update सिलेक्ट करना पड़ेगा या फिर ऐड न्यू, ऐड न्यू पर क्लिक करके आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना पड़ेगा। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद ऐसा एक टेबल ये आएगा टैब। यहाँ पे आपके डिटेल जैसे passport issue date, issue date, valid और आपको एक स्कैन कॉपी भी Passport का अपलोड करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको अपलोड करने के बाद आपको सबमिट रिक्वेस्ट पे क्लिक करना होगा। सबमिट रिक्वेस्ट पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो ऐसे रिक्वेस्ट सबमिटेड करके आ जाएगा स्टेटस पर। तो दोस्तों ये नॉर्मली दो दिन ले, ले लेता है, मतलब 48 आवर्स तक हो जाता है। और दो दिन बाद अगर आपने फिर से चेक किया तो यहाँ देखिए स्टेटस पे दिखा रहा है कि अप्रूव्ड। तो दोस्तों ये था सिंपल प्रोसेस कि कैसे अपना Passport के जो डिटेल्स है वो DG Shipping website पे अपलोड करें। ये हमें इसलिए करना पड़ता है क्योंकि कभी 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 इमिग्रेशन के टाइम पे वो सब जब चेकिंग होती है तभी आपका Passport की डिटेल्स वो डाल के चेक करते हैं। तो ये मोस्टली सभी कंपनीज कहते हैं कि अपलोड करो। तो दोस्तों ये तो था Passport के डिटेल्स के बारे में। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो समझ में आ गई। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और stay tuned for more videos. Thank you.